चलो अब एक एक करके नीचे आजाओ, मैं तुम सब को वैक्सिन लगा देती हूँ या कहो इससे पहले की नर्स दिदी उपर आजाए, चलो हम सब तलाब में कूच जाते हैं पहले मैं ही कूच जाता हूँ, तुम बाहर नहीं आओगे, तुम मैं ही अंदर आजाती हूँ तुम बहुत टेस्टी था ममा, मेरा तुम मन खुश हो गया, मन खुश हो गया, अच्छा, तो ठीक है, तुम भी मेरा मन खुश कर दो वो कैसे ममा, खाना खा लिया न, तो चलो जाओ, बैटके पढ़ाई करो ममी, मैं तो जा रही हूँ पढ़ने, मुझे बहुत सारा होमोग करना है क्या, इतना अच्छा खाना खा के अब पढ़ाई करने पढ़ेगी और फिर चिक्की पढ़ाई करने चली जाती है चलो जल्दी से अपना होमोग खतम कर लेती हूँ विक्की, देखो चिक्की पढ़ने बैट गई, जाओ तुम भी जाके पढ़ाई करो ठीक ममा, जाता हूँ अब तो जा नहीं पढ़ेगा, ये मोटी भैस बुक लेके बैट गई है अब मुझे भी बुक लेके बैट नहीं पढ़ेगा चिक्की, तुझे पढ़ाई करने की बहुत जल्दी रती है न खाना खाते खाते बुक लेके बैट गई अभी तो खाना खाने का ढ़कार भी नहीं है और पढ़ने बैट गई और तुझे देखकर मम्मी मुझे भी कह रही है कि पढ़ने बैट जाओ हाँ तुम्हें तेरे जैसी नहीं हूँ मैं अपना होमक कम्प्लीट करती हूँ तु तो कभी अपना होमक कम्प्लीट भी नहीं करता रोज मुर्गा बनता है क्लास में जल्दी से पढ़ने बैट जा करो तो फिर तुम यहां क्यों आ गए मैंने मम्मी को बोला कि मम्मी मैं विक्की के घर जाके उसके साथ बैठ के पढ़ाई कर लेता हूं ग्रूप में पढ़ाई करने में बहुत अच्छे से समझ में आ जाती है पढ़ाई तो फिर तेरी मम्मी ने क्या कहा मम्मी ने बोला कि हा मा बेटा जाओ, विक्की के साथ बैट के पढ़ाई कर लेना, इसलिए मैं तेरे घर आया हूँ, ताकि मैं पढ़ाई से बच जाओ, लेकिन यहां बचोगी नहीं बेटा, मेरी मम्मी भी बोल रही है कि बैट के पढ़ाई करो, अरे तो तू भी अपनी मम्मी से यही बोल दे कि मैं रोहन के घर जाके पढ़ाई कर लेता हूँ, उसके बाद फिर हम तलाब पर चलेंगे और वहां खूब खेलेंगे, आइडिया तो अच्छा है, रुक मैं मम्मी से जाके पूछता हूँ, मम्मी रोहन मुझे पढ़ने के लिए बुलाने आया है, मैं उसके घर चला जाओ, हम दोनों साथ में बैठ के पढ़ाई करेंगे, ठीक है, जाओ, लेकिन अच्छे से पढ़ाई करना, ठीक है, ठीक है मम्मा, चलो चलो, मम्मी ने हाँ कर दिया है, अब हम तलाब पे चलके खूम मझे करेंगे, रुको, मैं मार्बस की गोलिया लेके चलता हूँ, इसी से खेल करने जा रहे हो, अरे चिक्की देख, इतना अच्छा मौका है, मैं तो कहता हूँ, तू भी चल ले, फिर वहां से आके हम दोनों पढ़ाई कर लेंगे, फिर मैं भी तुमारे साथ बैठ के पढ़ाई करूँगा, हाँ चिक्की जा, तु सोना, स्वेटी, लाडले, मिंकी सब को बुला कि ले, फिर हम सब बहुत मजे करेंगे, तला पर ठंडी-ठंडी हवा चल रही है, बहुत मजा हैगा खेलने में, हाँ चिक्की चलना, रात में पढ़ाई कर लेंगे न, ठीक है, चलो चलती हूँ, तुम दोनों चलो, मैं अपनी सहलियों को बुला कर आती हूँ, फ हाँ सपना जी, वो बच्चों के वैक्सिन का टाइम हो गया है, तो मैं वैक्सिन लगाने आई हूँ, कहाँ है बच्चे, अच्छा, वैक्सिन लगाने आई है, लेकिन नर्स दिदी बच्चे तो घर में है ही नही, तो कहाँ गया आपकी बच्चे, विक्की तो रोहन के घर पढ़ाई करने गया है वो रोहन है ना जो पडोस में रहता है उसी के घर गया है विक्की और मुझे लगता है चिक्की भी वही गई है आप वही चले जाओ वही पे लगा देना उन्हें वैक्सीन मैं वही से आ रही हूँ रोहन की मम्मी कह रही है कि रोहन विक्की के घर गया है अरे भाई कौन किसके घर पढ़ने गया है मैं कहां जाओ वैक्सिन लगाने क्या रोहन की मम्मी ने ऐसा कहा रोहन आया तो था लेकिन वो तो विग्गी को लेकर चला गया हम इसका मतलब बच्चे पढ़ाई करने नहीं कहीं और ही निकल गये हैं तभी चिक्की अपना नोटबुक यहां छोड़के गई है अब मैं उन्हें कहां ढोंड़ों कैसे वैक्सिन लगाऊ उन्हें नर्स दिदी अब मैं क्या बताओं आप बाहर जाके देख लिजे कहीं बाहर ही खेल रहे होंगे पूरी कॉलनी च्छान मारी है हमने एक भी बच्चा नहीं दिख रहा है आपकी कॉलनी में अरे सिश्टर आपको याद है पिछले बार क्या हुआ था पूरी कॉलनी च्छान मारी थी हमने बच्चे नहीं मिले थे और बच्चे जाकर तलाब पर छुपे बैठे थे हाँ बोल तो तुम सही रही हो तो क्यों न हम तलाब पर चल के देखते हैं क्या पता वहीं मिल जाए सारे बच्चे ठीक है चलो तलाब पर चल कर भी देख लेते हैं और फिर नर्स दिदी तलाब के और जाने लगती है अरे नर्स दीदी जब मिलेंगे तो कान पकड़ के लेया ना उन्हें और यहाँ पर सारे बच्चे मस्ती में खेल रहे हैं रुको मैं इन मार्बल्स की गोलियों को यहाँ पर गिराता हूँ फिर पानी में डाला जायेगा देखो किकनी सुन्दर हैं यह मार्बल्स की गोलिया उसे पानी डालेंगे तो कितना मजाएगा ना अरे लाटली उठ जा खुशी के मारे बेहोश हो गई पहले मैं पानी में फेकूंगी इन गोलियों को ए डुम अरे इतने से क्या होगा जदा ज़दा डालो यह देखो मैं इतना डालूँगा यह देखो हाँ हम भी डालेंगे हम भी डालेंगे ए गया अरे हमें भी दो हमें भी दो वन तू त्री गो तभी वहाँ पे नर्स दीदी आने लगती है यह देखो मैंने कहा था ना कि तलापर मिल जाएंगे बच्चे अरे ये क्या नर्स दिदी आ रही है क्या नर्स दिदी हाँ वो देखो उनके हाथ में कितना बड़े इंजेक्शन है अरे बापरे ये नर्स दिदी फिर हमें इंजेक्शन लगाने आ गई भागो भागो चलो उपर जाकर छुप जाते हैं शायद Nourse दीदी ने हमें ना देखा हो इंजेक्षन देखके मुझे बहुत डर लगता है हाँ देखो न कितना बड़ा इंजेक्षन है ये नर्स दीदी को तो मैं जेल में भेज दूँगा जब देखो बड़ा सािंजेक्षन लेके आ जाती है हाँ और हमें चॉकलेट का लालच दे के इंजेक्शन लगा देती हैं अब हम चॉकलेट के लालच में नहीं आएंगे हाँ नहीं आएंगे नहीं चाहिए हमें चॉकलेट चॉकलेट के नाम पर रोज रोज इंजेक्शन नहीं लगवा न हमें चलो बच्चों नीचे आजाओ, मैंने तुम सबको देख लिया है क्या, देख लिया? हाँ बच्चों, चलो नीचे आजाओ, वैक्सिन लगवा लो नई, हमें नए लगवान है वैक्सिन, आप चले जाओ नर्स दिदी हमें खेलने दो हाँ पेटा, खेल लेना, पर वैक्सिन लगाना बहुत जरूरी है ना? वैक्सिन लगाने से तुम सब बिमारियों से बचे रहोगे लेकिन दर्ध भी तो होता है नर्स दिदी बेटा, कोई दर्ध नहीं होगा, ऐसा लगेगा जैसे चीटे काट रही है नहीं, चिटी काटने जैसा नहीं लगता है, बड़ा वाला चूटा काटने जैसा लगता है मुझे तो साप काटने जैसा लगता है, मुझे तो छिपकली काटने जैसा लगता है अरे बच्चों इतना नहीं डरते आखिर वैक्सिन तुम्हारी भलाई के लिए दी जाती है चलो अब एक एक करके नीचे आजाओ मैं तुम सब को वैक्सिन लगा देती हूँ या कहो तुम मैं ही उपर आ जाती हूँ ने ने नर्स दिदी ने ने इससे पहले की नर्स दिदी उपर आ जाए चलो हम सब तलाब में कोच जाते हैं हाँ हाँ चलो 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 कोच जाते हैं पहले मैं ही कोच जाता हूँ अरे अरे ये तुम सब क्या कर रहा बच्चों फिर एक के करके सारे बच्चे तलाब में कोच जाते हैं मैं भी कूद जाती हूँ ए भगवान ये बच्चों ने क्या कर लिया सारे के सारे तालाब में कूद गे कितना मज़ा आरे ठंडे ठंडे पानी में तैरने में हाँ हम इंजेक्शन से भी बच गे और तालाब में भी नहा लिया अब नर्स दिदी हमें इंजेक्शन कैसे लगाएंगे ये लगाओ दुपकी अरे विक्की तुमने बहुत अच्छा प्लान मनाया तलाब में कूदने का कितना मज़ा आ रहा है न ठंडे ठंडे पानी में ये देखो मैं कैसे उल्टा स्विमिंग करती हूँ ये देखो मैं भी उल्टा स्विमिंग करता हूँ सिश्टर अब क्या होगा कैसे वैक्सिन लगाएंगे बच्चो को बच्चे तो तलाब में कूद गए नर्स दिदी अब आप वापस चली जाओ हम वैक्सिन नहीं लगाने वाले हाँ नर्स दिदी हम तो बाहर नहीं आएंगे हमें बहुत गर्मी लग रही है ठीक है बेटा तुम बाहर नहीं आओगे तुम मैं ही अंदर आ जाती हूँ तोकि मुझे भी बहुत गर्मी लग रही है क्या इस बॉक्स को यहां रख देती हूँ सिष्टर तुम जड़ा टॉफिया निकाल के रखना सिष्टर यह रही टॉफिया और फिर नर्स दिदी तालाब में जाने लगती है अरे नर्स दिदी पानी के अंदर भी आ गई अरे हाँ सच में ठंडे ठंडे पानी में तो बहुत अच्छा लग रहा है आओ बच्चो मैं तुम्हें ठंडे ठंडे पानी में ही वैक्सिन लगा देती हूँ ने ने नर्स दिदी ने ने हाँ बच्चो ये देखो हम तुम्हारे लिए कितनी सारी टॉफिया लाए है अरे वो कच्छा आम वाली टॉफिय भी है हाँ बेटा जल्दी से वैक्सिन लगवा लो और अपने मन पसंद की टॉफिय ले लो ने नर्स दिदी टॉफिय भी लाई है ठीक है नर्स दिदी लगा दिजे पर ठीरे से लगाना हाँ बेटा ठीरे से ही लगाऊंगी अब लाटली को लगा देती हूँ आजा ओ मिग्की बेटा तुम्हें तैरत यत लगा देती हूँ आजा आरा ना रहते लहते लगाने में थोड़ा थोड़ा अब रोहन को लगा देती हूँ आजाओ स्वीटी सोना तुम भी आजाओ विक्की तेरे भी हाथ में ही लगाओंगी बंपे लगाने में तुम बहुत गैस छोड़ता है चलो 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 हो गया अब जाओ तुम सब अपनी अपनी चोकलेट्स ले लो हाँ बच्चो चलो जल्डी से बाहर आजाओ अपनी अपनी चोकलेट्स ले लो अरे ज़्यादा दर्द नहीं हुआ लगता है वैक्सिन लगाते लगाते हमारी आदत पड़ गई है बाई फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही अगले एपिसोड में क्या होगा ये जानने के लिए सब्सक्राइब किजे हमारा चैनल दिल्ली वाली बार भी बाबाई